Good evening so dear friends आज हमारा 60 Transporting डे का फाइनल डे है। तो आज हम कुछ चीजें समझेंगे और कल इसी समय आपको एग्जाम पेपर दिया जाएगा। इसी समय एग्जाम पेपर होगा क्विज के फॉर्म में और आपके डॉक्यूमेंट सबमिशन के फॉर्म में। अब आपने अभी तक जितनी भी मेहनत की है, जितने भी डॉक्यूमेंट्स बनाए, सारे इकट्ठे करके और भेज देना है। उसमें से जो सबसे बेस्ट डॉक्यूमेंट्स होंगे उसको मैं अपनी वेबसाइट पर भी रखूंगा और आपका नाम उसमें रहेगा, ठीक है। और उसमें जो सबसे जो थियोरेटिकल टेस्ट में और डॉक्यूमेंट सबमिशन में जो लोग सबसे number one, number two, number पंद्रह तक के लोगों को के नाम मैं डिक्लेयर करूँ और उन लोगों को, जैसे कि मैंने मैसेज में पहले लिखा था कि हम कुछ कोर्सेज कॉम्प्लीमेंट्री देंगे in the form of awards, right, जैसे कि मैंने पहले मैसेज में लिखा था। वैसे देखिए इतने छोटे मोटे कोर्सों से कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ये केवल मोटिवेशन के लिए, ताकि एक मोटिवेशन होता है ना, एक चॉकलेट भी मिलती है ना गिफ्ट में, उससे भी छोटे बच्चों को कहते हैं चलो एक काम करो एक चॉकलेट देंगे आपको, तो मोटिवेट हो जाते हो। बस वो चॉकलेट है वो, और कुछ नहीं है। बाकी तो अभी सभी आप लोग इतने अच्छे एक्यूपंक्चरिस्ट बनने वाले हो। अगर आपने सोचा कि धर्म करना है तो धर्म में आगे रहोगे, आप सोचोगे अर्थ कमाना है तो आगे पीछे गाड़ियां घूमेंगी सिर्फ एक्यूपंक्चर से। आपने कहा बस भोग भोगना है, वो भी मिलेगा, सेवा करनी है तो वो भी कर सकते है ना, as per your own desire. अभी मैंने दिल्ली में एक एक्यूपंक्चर का कोर्स करवाया, डॉग एक्यूपंक्चर, डॉग एक्यूपंक्चर। मैं इसीलिए छह दिन दिल्ली गया था। वह हमने सिर्फ एक्यूपंक्चर सिखाया डॉग्स के ऊपर, है ना। इतनी बहुत बारीकी से डॉग्स को देखा, उनमें भी बिल्कुल वही पॉइंट्स होते हैं जो हमारे अंदर होते हैं, सेम टू सेम पॉइंट, बस हड्डियां ज्यादा होती हैं। जैसे हमारे अंदर कितनी हड्डियां होती हैं, कितनी हड्डियां होती हैं हमारे अंदर?
206। डॉग के अंदर कितनी होती है? डॉग के अंदर होती है 319 से लेके 321 तक हड्डियाँ ज्यादा होती है। लेकिन डॉग्स भी खूब इमोशनल होते हैं, उनके अंदर गुस्सा, क्रोध, इमोशन, नखड़े सब होते हैं, नखड़े भी होते हैं, रूठ जाते उनको मनाना पड़ता है, इमोशनल सप्रेशन होता है, थायराइड होती है, प्रोस्टेट होता है, प्रोस्टेट इनलार्जमेंट, फीवर आना, कोविड हो जाना, अस्थमा हो जाना, लंग की बीमारी हो जाना, सब होता है उनको भी, राइट। जो ह्यूमंस में होता है सब उनमें होता है, बस एक चीज नहीं होती, उनके अंदर कपट नहीं होता। <laughs> कपट नहीं होता, they are very innocent, very very innocent. उनको आप इतना दोगे ना, वो बदले में आपको इतना देंगे। बस ये चीज अनकॉमन है। ह्यूमंस में कुछ लोग ऐसे होते हैं, कुछ लोग अलग होते हैं, राइट। तो बड़ा मजा आया। तो अगर आपने ह्यूमन का एक्यूपंक्चर सीख लिया तो आप आगे चल के थोड़ा सा दो दिन की मेहनत करोगे तो डॉग पर भी कर दोगे, गाय पे भी कर दोगे, भैंस पर भी कर दोगे, सारे एनिमल्स पे कर सकते है ना। एक बार आपको बस एनर्जी सर्किट समझ में आना चाहिए बस। जैसे कि कुछ फॉर्मूले आज मैं बताऊंगा आपको, सिखा तो सीखना सिखाना तो चलता रहता है। प्रत्येक मेरिडियन का जो तीसरे नंबर का पॉइंट होता है, जैसे किडनी का kidney one, kidney two, kidney three, three number का, स्प्लीन का spleen one, spleen two, spleen three, spleen three, kidney का किडनी थ्री, स्प्लीन का स्प्लीन थ्री, लिवर का लिवर थ्री। किसी भी मेरिडियन का जो तीसरे नंबर का पॉइंट होता है वो पूरे मेरिडियन को बैलेंस कर सकता है, पूरे के पूरे मेरिडियन, ठीक है। स्टमक का स्टमक फोर्टी थ्री, गॉल ब्लैडर का गॉल ब्लैडर फोर्टी वन। किसी भी मेरिडियन का जो तीसरे नंबर का पॉइंट होता है वो पूरे मेरिडियन को बैलेंस कर सकता है। ये हमेशा याद रखिएगा। ये तो फॉर्मूला नंबर वन लिख लीजिए, आज लिखते जाइए, जब मेरा मन होगा तब मैं लिखूंगा, अभी मैं बोल रहा हूं, ठीक है।
तो कभी भी कोई बोले ना, यार यहाँ दर्द हो रहा है, देखना कौन सा मेरिडियन है, उसका तीसरे नंबर का पॉइंट स्टिमुलेट कर देना। भूल जाना कि टोन करना है, सेडेट करना है, जस्ट एक्टिवेट उसको स्टिमुलेट कर देना, एक्यूप्रेशर से कर देना, एक्यूपंक्चर से कर देना, उसको दबा देना अच्छी तरह से, या उस पर निडल लगा देना, या उस पर मेथी मटर के दाने मैग्नेट लगा देना। तीसरे पॉइंट को स्टिमुलेट करने से पूरा मेरिडियन बैलेंस हो जाता है। ये फॉर्मूला नंबर वन। तो फॉर्मूला नंबर टू बहुत याद रखिएगा, कभी भी कोई मेरिडियन बहुत हाइपर हो जाए, हाइपर, और उसकी हवा निकालनी, जैसे कहते हैं ना कि भाई तू तो बहुत हवा में उड़ रहा है, चल तेरी हवा निकालता हूं, आजा। तो हवा निकालेगा, हवा कौन निकालता है? असली हवा निकालते हैं आपके बच्चे, है ना, अड़ोसी पड़ोसी, मौसा मौसी, भतीजे मामा, कोई नहीं निकाल पाएंगे। असली हवा निकालते हैं बच्चे, क्योंकि आप कुछ कर नहीं सकते। वो कितना भी उल्टा पुल्टा करे, आप कुछ उल्टा कर नहीं सकते। ऐसे ही फाइव एलिमेंट में हार्ट की ऊर्जा बढ़ गई, हार्ट का सन पॉइंट लगा दो, हार्ट सेवन, वो उसकी उसकी ऊर्जा को चूस लेगा। जैसे कि माँ का दूध <clears throat> बच्चा सोख ले। किसी भी मेरिडियन की ऊर्जा बढ़ जाए तो उसके सन पॉइंट को सेडेट कर देना। किसी को चेस्ट पेन हो रहा है तो हार्ट का भी सन पॉइंट लगा दो, पेरिकार्डियम का भी सन पॉइंट लगा दो। किसी के पेट में गैस बन गई है तो स्टमक का सन पॉइंट लगा। जो भी सन पॉइंट होगा, चार्ट तो आप सीख चुके हैं, चार्ट तो आपको पता ही है सन पॉइंट कौन सा होता है। स्टमक का सन पॉइंट कौन होता है बताइए, स्टमक सन पॉइंट कौन होता है? स्टमक क्या है? अर्थ एलिमेंट है, तो उसका सन पॉइंट कौन होगा? मेटल, मेटल होगा ना, तो स्टमक 45 लगा दो तो उसकी हवा निकाल देगा, वो स्टमक की फालतू की गर्मी निकाल देगा। इसी प्रकार से <clears throat> किसी भी मेरिडियन का सन पॉइंट लगाने से आप उसकी फालतू की ऊर्जा को निकाल सकते। कोई बहुत मानसिक रूप से परेशान है, टेंशन में है, हार्ट पर भारी भारी भरकम बोझ लिए घूम रहा है।
उसको बोलो, यार ये निकाल सब हार्ट से, क्या हार्ट पर भारीपन लेके चल रहा है, कैसे निकालेंगे? हार्ट के सन पॉइंट को सेडेट कर देंगे। हार्ट का सन पॉइंट है हार्ट सेवन। सब जानते हैं ना हार्ट सेवन हार्ट का सन पॉइंट है, सभी लोग जानते हैं, सब लोग जानते हैं, जो जानते हैं हाथ ऊपर करें कि हार्ट का सन पॉइंट हार्ट सेवन, सब जानते हैं जी। तो हार्ट सेवन को बोलते हैं ट्रैंकुलाइजर पॉइंट, वो बिंदु जो मन को शांत प्रशांत करे, ऐसा बिंदु जो मन को एकदम काम डाउन कर दे। तो कहते हैं कि हार्ट सेवन और पेरिकार्डियम सेवन दोनों फायर है, दोनों सन पॉइंट है। तो कहते हैं कि अगर पुरुष के हृदय को शांत करना हो तो हार्ट सेवन लगा दो, और स्त्री के हृदय को शांत करना हो तो पेरिकार्डियम सेवन लगा दो। हालाँकि आप पुरुष में दोनों लगा सकते हो, स्त्रियों में भी दोनों लगा सकते हो, लेकिन फिर भी आप बोलो नहीं हम एक ही लगाएँगे, एक बताओ। तो कहते हैं कि पुरुषों का हृदय शांत करना हो तो हार्ट सेवन को सेडेट कर दो तो उनका दिल शांत हो जाएगा, और स्त्रियों का हृदय शांत करना हो, स्त्रियों का मन शांत करना हो तो पेरिकार्डियम सेवन को सेडेट कर दो। <laughs> तो सन पॉइंट का काम है फालतू की ऊर्जा को सोख लेना, एब्जॉर्ब कर लेना, वो सन पॉइंट का काम। अब बात करें, अगर हम बात करें grand sun point, grand sun point तो उसका भी दो कदम आगे है। Grand sun point, sun point तो धीरे धीरे दूध चूसता है, ग्रांड सन पॉइंट यही काम बहुत तीव्रता से करता है और एकदम से तेजी से चूस लेता है सारी एनर्जी। जैसे स्प्लीन में ऊर्जा बहुत बढ़ गई है, गैदरिंग हो गई है, फालतू की सूजन इकट्ठी हो गई है, कचरा इकट्ठा हो गया है, ट्यूमर बन गया है, गांठें बन गई है, अर्थ एलिमेंट इकट्ठा हो गया है, अर्थ यानी स्प्लीन। तो सन पॉइंट उसकी गंदगी चूसेगा, निकालेगा, लेकिन ग्रांड सन बहुत तीव्रता से निकालेगा। इसीलिए हम कहते हैं स्प्लीन नाइन एक बहुत ही बेहतरीन पॉइंट है। Spleen nine is a wonderful point. Spleen nine एक बहुत ही शानदार बिंदु है जिसके माध्यम से आप सूजन को, फालतू की गांठों को, वाटर रिटेंशन को पिघला सकते हैं। क्यों? क्योंकि स्प्लीन नाइन एक ग्रांड सन पॉइंट है, ग्रांड सन। तो स्प्लीन मेरिडियन है। स्प्लीन मेरिडियन में स्प्लीन वन है, स्प्लीन टू है, स्प्लीन थ्री भी है, स्प्लीन फाइव है, स्प्लीन नाइन है। तो स्प्लीन थ्री तो अर्थ है, खुद का खुद ये सेल्फ हो गया, ये सन हुआ और ये ग्रांड सन हुआ।
तो सन पॉइंट को सेडेट किया तो इसकी गंदगी को निकाल देगा। गंदगी का मतलब है सूजन, गंदगी का मतलब है गांठें, गंदगी का मतलब है वाटर रिटेंशन। और ये काम ग्रांडसन बहुत तीव्रता से करेगा। इसी कारण से स्प्लीन नाइन सेडेशन का बहुत प्रयोग किया जाता है सूजन को मिटाने के लिए। अब चलिए हम लिवर का उदाहरण लेते हैं। लिवर का, तो लिवर में ऊर्जा बढ़ गई है, व्यक्ति को गुस्सा आएगा, व्यक्ति छटपटाएगा गुस्से से, इसकी ऊर्जा को कम करना है। तो लिवर तो खुद का खुद लिवर बने, इसकी ऊर्जा को आप लिवर टू से कम कर सकते हैं, लिवर टू सेडेशन, क्योंकि ये सन पॉइंट है। लेकिन अगर आपने ग्रांड सन पॉइंट लगा दिया तो यही काम और तीव्रता से होगा, जिसका नाम है लिवर थ्री। बड़ी तीव्रता से ये लिवर की ऊर्जा को निकालेगा। तो किसी की आँखें लाल हो गई है, आँखों का अर्थ है लिवर, तो आप लिवर टू और लिवर थ्री को सेडेट करके आँखों की गर्मी को निकाल सकते हैं। तो सन और ग्रांडसन दोनों को सेडेट करने से किसी भी मेरिडियन की फालतू की ऊर्जा निकल जाती है। चलिए एक उदाहरण और लेते हैं। चलिए लंग का उदाहरण ले लें। अब लंग तो एक मेटल है और हम जानते हैं कि लंग का संबंध कफ एंड कोल्ड से भी है। तो लंग इलेवन वुड हुआ, लंग टेन हुआ फायर, लंग नाइन हो गया अर्थ, लंग एट हो गया मेटल और लंग फाइव हो गया वाटर। तो लंग तो खुद एक मेटल है, यानी ये तो सेल्फ हुआ, ये सेल्फ हुआ। तो अब लंग के कफ एंड कोल्ड को कम करना है तो आपने सन को सेडेट कर दिया, यानी लंग फाइव को सेडेट कर दिया। लंग फाइव को सेडेट करने से लंग का कफ एंड कोल्ड कम हो जाएगा, लंग की फालतू की एनर्जीज शांत हो जाएगी। और अगर ग्रांडसन पॉइंट को सेडेट कर दिया, यानी लंग इलेवन को सेडेट कर दिया, तो ये काम और तीव्रता से होगा। यही कारण है कि लंग इलेवन सेडेशन और लंग फाइव सेडेशन, यानी सन और ग्रांडसन पॉइंट को आप सेडेट करके किसी भी मेरिडियन की फालतू की एनर्जीज को बाहर फेंक सकते हैं।
एक बहुत अच्छी बात कि हमारी चमड़ी भी लंग में ही आती है, चमड़ी मेटल में आती है। तो किसी की चमड़ी काफी मोटी हो गई है, उस पर खा खुजली आती है, गंदगी जमा हो गई है, उसे भी हटाना है तो भी आप सन पॉइंट से बोलेंगे कि भाई हटा, और ग्रांडसन से बोलेंगे भाई हटा, और हटा देगा दोनों को सेडेट करने से। तो जब भी कभी किसी को गले में दर्द हो कफ के कारण, आप रात को एक मैग्नेट लगा देना लंग 11 पर, और सुबह तक देखेंगे गला खुल जाएगा। लंग 11 पॉइंट यहाँ होता है, ये लंग 11 है। लंग 11 पर आपने एक छोटा सा मैग्नेट लगा दिया, रात में सो गए। लंग 11 तो ग्रांडसन पॉइंट है, सुबह तक गला आपका दर्द निकल जाएगा, गले का थ्रोट इन्फेक्शन खत्म हो जाएगा। ये महत्व है ग्रांडसन का, यानी सन जो काम करता है, ग्रांडसन उसी काम को बहुत तीव्रता के साथ करता है। तो लंग के इन्फेक्शन को निकाल सकते हैं हम, इसी तरह से हार्ट के तनाव को निकाल सकते हैं, हार्ट के पेन को निकाल सकते हैं। हार्ट का सन पॉइंट लगा दो, हार्ट का ग्रांड सन पॉइंट लगा दो। लिवर की एनर्जी को निकाल सकते हैं। लिवर की एनर्जी यानी जब लिवर की एनर्जी बहुत बढ़ती है तो बीपी बढ़ जाता है, और बीपी को शांत करने हेतु अगर किसी का ब्लड प्रेशर बहुत बढ़ गया तो बीपी क्या होता है कि पहले तो लिवर की गर्मी बढ़ती है, व्यक्ति खूब गुस्सा करता है तम तमा के, तो इसके कारण क्या होता है, हम क्या करते हैं कि किसी ने गुस्सा किया, चलिए किसी ने गुस्सा किया और उसके कारण इसका बीपी बढ़ा, तो हमारा पहला लक्ष्य गुस्सा, तो हम लिवर टू को सेडेट करते हैं जो फायर पॉइंट है, लिवर थ्री को सेडेट करते हैं जो अर्थ पॉइंट है, ये सन है और ये ग्रांड सन है। ये दो पॉइंट लिवर टू सेडेशन और लिवर थ्री सेडेशन को ब्लड प्रेशर के लिए सबसे बेहतरीन पॉइंट माना जाता है। आप दोनों पैरों में कर दीजिए, लिवर टू लिवर थ्री हमारे दोनों पैरों में होता है। लिवर टू सेडेशन बायलेटरल और लिवर थ्री सेडेशन बायलेटरल, ये ग्रैंडसन और सन का महत्व है। लिवर टू सेडेशन एक इतना शानदार बिंदु है कि लिवर टू सेडेशन करते ही गुस्से के कारण अगर आँखें लाल हो गई हो तो शांत हो जाती है, ठंडी हो जाती है। गुस्से के कारण सिर फटा जा रहा हो, बीपी बढ़ गया हो।
तो उसको लिवर टू लिवर थ्री शांत कर देता है। ये इतने गजब के पॉइंट हैं कि अगर कोई व्यक्ति प्रतिदिन लिवर टू लिवर थ्री को सेडेट करे तो आप देखेंगे पंद्रह से दिनों से एक महीने के अंदर उसकी बीपी की दवाइयाँ छूटने लगती हैं। बीपी की दवाइयाँ शांत होने लगती हैं, कम होने लगती हैं। क्योंकि लिवर थ्री हमारे हृदय को सीधा प्रभावित करता है। अभी तो हम चूँकि एक बहुत ही बेसिक कोर्स कर रहे हैं, इसलिए हम बेसिक चीज़ें समझ रहे हैं। एडवांस टीसीएम में हम सीखते हैं कि हमारे शरीर में एक सेंट्रल एनर्जी होती है जो जो जेनिटल पार्ट से हार्ट तक जाती है और पैरों में वो लिवर थ्री तक जाती है। आपने लिवर थ्री को एक्टिवेट कर दिया, लिवर थ्री बहुत ही शानदार पॉइंट है हार्ट का और जेनिटल पार्ट का। तो कभी भी किसी को बीपी हो, आप नियम रूप से, नियम अनुसार रोज लिवर टू लिवर थ्री को साइडेट कर देना, कुछ ही दिनों में आप पाएँगे तीसरे दिन से आपको रिज़ल्ट दिखना चालू हो जाएगा, तीसरे दिन से। और पहले दिन से भी दिखना चालू हो सकता है, लेकिन तीसरे दिन से तो पक्का दिखेगा, क्योंकि ये जेनिटल पार्ट से ज़्यादा है। तो अगर किसी व्यक्ति के जेनिटल पार्ट में कोई तकलीफ़ है, किसी महिला के यूट्रस में कोई तकलीफ़ है, लिवर थ्री वो भी उसके लिए भी अच्छा है, पुरुषों के प्रोस्टेट के लिए अच्छा है, हार्ट के लिए तो गजब का है ही है। तो ये एक मेरिडियन होता है जिसे चोंगमो कहते हैं। चोंगमो इन सबको कंट्रोल कनेक्ट करता है। लेकिन अभी हम सिंपली समझें कि गुस्से को कम करना है तो उसका सन पॉइंट लगा दो और उसका ग्रांड सन पॉइंट लगा दो, तो गुस्सा शांत हो जाएगा। कोई बोले नींद नहीं आती, हृदय में तनाव रहता है, नींद नहीं आती, हार्ट सेवन लगा दीजिए जो हार्ट का सन पॉइंट है, और हार्ट फोर लगा दीजिए जो उसका ग्रांड सन पॉइंट है। अगर हम हार्ट की बात करते हैं, हार्ट तो फायर है, हार्ट नाइन एक वुड पॉइंट है, हार्ट एट एक फायर पॉइंट है, हार्ट सेवन एक अर्थ पॉइंट है, हार्ट फोर एक मेटल पॉइंट है, और हार्ट थ्री एक जल बिंदु है, वाटर पॉइंट है। हार्ट अशांत है, नींद नहीं आती, नींद उड़ गई है, तो सन पॉइंट को सेडिट कर दीजिए और ग्रांड सन पॉइंट को सेडिट कर दीजिए। आप देखेंगे हार्ट की फालतू की एनर्जी निकल जाएगी और नींद में आना चालू हो जाएगी। और आजकल बहुत सारी बीमारियाँ ऊर्जा की अधिकता से होने लगी हैं।
हम जब भी बात करते हैं मेंटल रिटार्डेशन की, मेंटल रिटार्डेशन या डल या हम बोलेंगे डिले डेवलपमेंट, कई चाइल्ड्स होते हैं ऐसे बच्चे जिनका डिले डेवलपमेंट होता है। तो मेंटल रिटार्डेशन और डिले डेवलपमेंट का संबंध हो सकता है जन्मजात ऊर्जा से, माता पिता के द्वारा प्राप्त ऊर्जा से। तो ऐसा कहा जाता है कि फाइव एलिमेंट की साइकिल में हम जानते हैं किडनी, किडनी से बोन का निर्माण होता है, बोन का, ये है बोन, ये बोन है, और किडनी से बोन मैरो का निर्माण होता है, बोन मैरो, यह है बोन मैरो, और बोन मैरो से बनता है ब्रेन। तो देखा क्या सुंदर सीक्वेंस है, ये एक्यूपंक्चर में दिया है। तो ब्रेन कैसे बना? अल्टीमेटली किडनी से बना। तो जिसकी किडनी मजबूत उसका ब्रेन मजबूत, जिसकी किडनी कमजोर उसका ब्रेन कमजोर। ब्रेन को मजबूत करना है, किडनी को मजबूत करिए, क्योंकि किडनी से बनेगी हड्डियाँ और हड्डियों के अंदर की मैरो और मैरो से बनेगा ब्रेन। तो जब किसी बच्चे की किडनी कमजोर होती है जन्म से तो वो मेंटल रिटार्डेड हो सकता है। अगर कोई बच्चा मेंटल रिटार्डेड आता है तो हम उसे किडनी इसेंस का ट्रीटमेंट देते हैं। किडनी इसेंस ट्रीटमेंट हम देते हैं मेंटल रिटार्डेशन के लिए। और ठीक इसी प्रकार अगर किसी को ब्रेन में ट्यूमर है तो भी हम किडनी का विचार करते हैं। तो अब किडनी पर गए, ब्रेन में गांठ है, ब्रेन में ट्यूमर है, ब्रेन में कोई ब्लड का क्लॉट जम गया है, हमें उसे हटाना है। तो किडनी तो वाटर है, तो हम इसका सन पॉइंट सेडेट कर देते हैं और ग्रांड सन पॉइंट सेडेट कर देते हैं। यही सबसे बेहतरीन ब्रेन ट्यूमर के पॉइंट्स माने गए हैं। ये है kidney one, kidney two, kidney three, kidney seven और किडनी टेन। तो ये तो हमारा सन पॉइंट है किडनी वन, और ये हमारा ग्रांड सन पॉइंट है किडनी टू। तो जब किडनी वन को और किडनी टू को सेडेट किया जाता है तो ये ब्रेन में हुए ट्यूमर को भी ठीक करता है। मास्टर टुंग एक्यूपंक्चर में भी कहते हैं कि ब्रेन ट्यूमर का सबसे बेहतरीन पॉइंट है kidney two, grand sun point, क्योंकि ये किडनी की अनवांटेड जमाव को निकाल देता है। किसी बच्चे को हाइड्रोसेफेलस हो रहा है, किसी बच्चे का सिर बढ़ा जा रहा है, सिर में पानी जमा हो जा हो रहा है, निकालना है किडनी के सन पॉइंट को और ग्रांड सन पॉइंट को सेडेट करिए।
किसी को प्रोस्टेट की गांठ बढ़ी जा रही है तो कहते हैं कि किडनी का मेरिडियन हमारे जेनिटल पार्ट को कंट्रोल करता है। तो किडनी वन, किडनी टू को सेडेट करिए। सेडेट करने से चीज़ों को, फालतू के कचरे को निकाल के फेंकता है। सेडेट मतलब चूसना। बच्चे ने जो दूध पिया, पेशाब अटक गया है, किडनी में पेशाब अटक गया है, ब्लडर में पेशाब अटक गया है, निकालना है। सन पॉइंट पर गए, भाई कुछ करो, किडनी वन लगाया, किडनी टू लगाया, पेशाब चालू हो जाता है, खुल जाता है। किडनी वन को पेशाब कराने के लिए एक विशेष बिंदु माना जाता है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि आपको जब भी किसी भी मेरिडियन की गंदगी को निकालना हो, अगर आपको लगता है बहुत मोटे मोटे हो गए, क्योंकि आजकल हम सभी का वज़न बढ़ता जा रहा है, पेट तो बाहर निकलना ये बड़ी आम बात हो गई है, तो उसे कहते हैं अर्थ एलिमेंट बढ़ गया पेट का, निकालना है। स्प्लीन के सन और ग्रैंडसन को सेडेट किया तो अर्थ एलिमेंट यानी फालतू का मोटापा फैट कम होने लगता है। ये बात सबको समझ में आती है। तो देखिए ये हमारा, हमने बात की सिक्सटी Transporting Points की, तो हमने बहुत सारी चीजें समझी जो काफी समझ में भी आई होंगी। तो मुझे ऐसा लगता है कि आप सभी लोग बेसिक एक्यूपंक्चर के बारे में काफी कुछ जान चुके हैं, बेसिक एक्यूपंक्चर के बारे में, क्योंकि बेसिक एक्यूपंक्चर में सबसे मुख्य होता है कि मेरिडियन क्या है। तो आपको अब मेरिडियन पता है कि मेरिडियन क्या है। बारह मेरिडियन है और दो एक्स्ट्रा मेरिडियन है। और फिर मेरिडियन के पॉइंट्स कौन से हैं? लगभग आपको पांच पांच पॉइंट तो सारे मेरिडियंस के पता है। तो मेरिडियन में इसके अलावा भी पॉइंट्स होते हैं। तो आपको अब ये भी अंडरस्टैंडिंग हो गई कि मेरिडियन आखिरकार होता क्या है और इसके पॉइंट आखिर होते क्या हैं। तो लगभग अब आपको बेसिक एक्यूपंक्चर की समझ है। अब आप कोई अच्छी अच्छी बुक्स लेके एडवांस स्टडी कर सकते हैं। अभी आपको बुक समझ में आएँगी, कई सारी बुक समझने में बड़ी कठिनाई होती है। और अगर किसी को और डिटेल में जाना है तो अभी हम एक 45 डेज का हम एक एडवांस टीसीएम कर रहे हैं। एडवांस टीसीएम हमारी रोज क्लास होती है, करीब हमारी एवरीडे 8:45 पीएम को रात को क्लास स्टार्ट होती है, जिसमें हम एडवांस टीसीएम सीखेंगे और एक वीक के बाद ये स्टार्ट हो जाएगा, आफ्टर वन वीक।
और इसमें 45 डेज़ में आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। अभी तो हमने सिर्फ़ 15 दिन की क्लास की थी और 15 दिन में आपको थोड़ा बहुत आइडिया लगा होगा। 45 दिनों में आप अब बहुत सारा एडवांस टीसीएम सीख सकते और इस पूरे 45 डेज़ को खत्म करने में हमें कम से कम तीन महीने लगेंगे। तो अगर किसी को ज्वाइन करना है तो ज्वाइन कर सकता है। इसकी फ़ीस बहुत ही नॉमिनल है, four triple nine for three months. अगर किसी के मन में ऐसी जिज्ञासा हो कि नहीं अब उसे एडवांस एस्पेक्ट में जाना है तो वो आ सकता है। और अगर किसी के पास समय ना हो तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, मैं कुछ आपको एक्यूपंक्चर की बुक्स भी दे सकता हूँ पीडीएफ फॉर्म में, तो आप अपनी सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं। लेकिन अभी आपने जो सीखा है इस स्टडी को कंटिन्यू रखिएगा, नहीं तो फिर एक सिलसिला चालू हुआ था फिर यहीं थम जाएगा, राइट। तो चलिए आज की क्लास को यहाँ विराम देते हैं। अब कल आपका टेस्ट होगा। टेस्ट के लिए आपको क्विज देना होगी कल, और आपने जो भी अपने डॉक्यूमेंट्स बनाए हैं वो सबमिट करना होंगे। तो आज की क्लास को अब हम यहाँ विराम देते हैं। इसके साथ हमारे 16 Transporting Points का कोर्स समाप्त होता है। आप सभी लोगों ने इतने धैर्य के साथ ज्वाइन किया, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम पाँच मिनट का ब्रेक करते हैं और आठ बजे क्लास स्टार्ट करेंगे इंग्लिश में। किसी के मन में कोई भी क्वेरी हो आप ग्रुप में डाल सकते हैं, ठीक है जी। तो चलिए क्लास को यहाँ पर विराम देते हैं। Thank you so much.